प्रधानमंत्री यशस्वी छात्रवृत्ति योजना का कक्षा नौ के लिए ये हमारा मॉडल पेपर तीन आपके सामने आ चुका है। दोस्तों आज हमारा ये तीसरा मॉडल पेपर है और हम आप सभी को पता है कि सबसे पहले हम सब्जेक्ट वाइज आपके सिलेबस को कवर कर रहे हैं। उस कड़ी में हम सबसे पहले ले रहे हैं विज्ञान को, यानी कि साइंस को। तो सबसे पहले हम साइंस का सिलेबस कवर करेंगे और उसके लिए ये हमारा तीसरा मॉडल पेपर है। ये आपके पिछले क्लास के सिलेबस के अनुसार है, यानी कि कक्षा एट का जो सिलेबस आएगा आपका उसके अनुसार। हमने आपके लिए Playlist भी बनाई है, उसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में भी मिलेगा। और अगर आपको Playlist देखना आती है तो वहाँ पर भी Playlist इसी छात्रवृत्ति योजना के नाम पर बनी हुई है, तो वहाँ से आप पूरे के पूरे वीडियोस भी देख सकते हो, ठीक है। बाकी इसका आपको प्रत्येक संडे को, यानी कि प्रत्येक रविवार को टेस्ट लिया जा, जाएगा। अभी तो संडे आया ही नहीं है, तो ये जो संडे आ रहा है इसको टेस्ट लिया जाएगा। तो इस वीक में हमने जो भी पढ़ा है इस सप्ताह में उसका टेस्ट होगा, तो आप टेस्ट ज़रूर दें। कहाँ पर होगा? हमारा एक ऐप है, ऐप का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, उस ऐप को इंस्टॉल करें। वहाँ पर आपको जो स्टोर होता है एक, वहाँ पे अगर आपको नहीं मिले तो कमेंट कर देना, वहाँ से उस ऐप को इंस्टॉल करके टेस्ट ज़रूर देना। बाकी अगर ये पीडीएफ प्राप्त करना चाहते हो तो ये भी आपको वहीं पर मिलेगी। तो चलिए आज के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देख लेते हैं। और हाँ, एक और बात, रोज़ हमारा वीडियो आता है शाम को पाँच बजे, तो पाँच बजे वीडियो देखना ना भूलें। इसके क्वेश्चन सभी आपको याद करने हैं और फिर संडे को टेस्ट होगा तो उस टेस्ट को आपको देना है। चलिए आगे बढ़ते हैं और इम्पोर्टेंट क्वेश्चन अब क्या है हमारे लिए देख लेते हैं। काला सोना किसे कहते हैं? हम सबसे पहले कौन सा मॉडल पेपर देख रहे हैं? विज्ञान का, तो इसीलिए विज्ञान के क्वेश्चन आपको देखने को मिलेंगे। तो आपको बताना है कि इनमें से काला सोना किसे कहते हैं। तो काला सोना किसे कहते हैं? काला सोना का मतलब है सोना है ना, सभी जो धातुएं होती हैं उनमें बहुत ही महंगा होता है ना सोना, होता है ना। तो वैसे ही जो हमारे खनिज पदार्थ हैं कई सारे, जैसे तेल, पेट्रोलियम, दूध, इनमें से अब आप सोचो कि सबसे महंगा क्या है, तो सबसे महंगा है पेट्रोल। क्या है दोस्तों? पेट्रोल। तो पेट्रोलियम, पेट्रोलियम है मतलब पेट्रोलियम में क्या है, डीजल, पेट्रोल है ना, और मोम, कई सारे पदार्थ आते हैं। तो पेट्रोलियम क्या है, इसको ही बोलते हैं काला सोना। जहाँ पर भी ये निकलता है ना, जिन भी देशों में, उन देशों की मतलब वो वो देश बहुत ही ज़्यादा अमीर है, इसीलिए इसको बोलते हैं काला सोना। किसको? पेट्रोलियम को। घरेलू ईंधन के रूप में उपयोग किया जाता है। जो हमारे रसोई में जो गैस आता है ना, उसमें कौन सा ईंधन यूज़ होता है ये हमसे पूछ रहा है। तो आपको पता है उसको हम क्या बोलते हैं, एलपीजी बोलते हैं, बोलते हैं ना भाई एलपीजी गैस, है ना। तो लेकिन ज़रूरी नहीं है आपके सामने वहाँ पर एलपीजी ही लिखा हो, आपके सामने वहाँ पर लिखा हो सकता है लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, यानी कि इसकी फुल फॉर्म भी लिखी हो सकती है। तो आप इसकी फुल फॉर्म हिंदी और इंग्लिश दोनों में देख लें, वरना आपको क्वेश्चन आते हुए भी आप छोड़कर आ जाओगे। तो इनकी दोनों ही फॉर्म देख लेना आप, ठीक है ना। द्रवित पेट्रोलियम गैस आ सकता है हिंदी में और इंग्लिश में लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, तो दोनों ही फॉर्म देखना। आपकी जो छोटी छोटी गलतियाँ हैं ना वो हम यहीं पर कवर कर लेंगे, तो आपको वहाँ पर दिक्कत नहीं होगी। चलिए आगे देखते हैं आगे के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन।
जीवाश्म ईंधन का जलना, अब मतलब जो जीवाश्म ईंधन होता है ना वो जब जलता है तो उससे कौन सा प्रदूषण होता है। जीवाश्म ईंधन का मतलब है जैसे कोयला हो गया है ना, कई सारे मतलब जीवों के अश्म जो होते हैं ना, जैसे कई सारे मतलब लकड़ियाँ वगैरह, लकड़ियाँ तो नहीं होगी, जीवों के अश्म होता है, जैसे ये जानवरों की हड्डियाँ वगैरह हो गई या जानवरों जानवरों को जलाना हो गया, तो ये जो भी हम जीवाश्म जलाते हैं ना, इनके द्वारा कौन सा प्रदूषण होता है। तो भाई जब इनको जलाएंगे तो धुआं निकलेगा, उस धुएं उस धुएं से कौन सा प्रदूषण होगा? जल प्रदूषण तो होगा ही नहीं, रासायनिक प्रदूषण भी नहीं होगा, वायु प्रदूषण ही तो होगा ना। तो राइट आंसर अपना क्या हो जाएगा? वायु प्रदूषण। आप क्वेश्चन को देखकर घबराना नहीं है आपको, उसको पहले अच्छे से समझना है, है ना, और गलत तो करके आना ही नहीं है वहाँ पर। चलो आगे क्वेश्चन देखते हैं। वाहनों के लिए सबसे कम प्रदूषण प्रदूषक ईंधन है, मतलब जो वाहन होते हैं उनमें कौन सा ईंधन हम डालें, पेट्रोल डालें, डीजल डालें, सीएनजी डालें, क्या डालें कि उनसे प्रदूषण कम होगा। तो आपको पता होना चाहिए कि उनमें हम डालेंगे संपीड़ित प्राकृतिक गैस। देखो मैंने कहा था ना, वहाँ पर आपको हिंदी में भी लिखा आ सकता है और इसी को बोलते हैं सीएनजी। अब देखो अगर मान लो किसी ने याद किया होगा सीएनजी तो उसको ये क्वेश्चन आता होगा, लेकिन अगर उसको इसकी फुल फॉर्म पता नहीं है तो फिर वो इस क्वेश्चन को करके नहीं आएगा या फिर गलत करके आ जाएगा। इसलिए आपको इनकी फुल फॉर्म भी देखनी है। तो सीएनजी की फुल फॉर्म होती है संपीड़ित प्राकृतिक गैस, या इसी को इंग्लिश में बोलते हैं कॉम्प्रेस्ड नेचुरल गैस। तो ये कि इससे क्या होता है, प्रदूषण बहुत ही कम होता है। तो इसको हम डालेंगे तो वाहन अच्छे से मतलब प्रदूषण नहीं करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। कोयले को बनाने में समय लगता है, मतलब कोयला जो बनता है ना उसको बनने में कितने समय लगता है। भाई देखो घर का कोयला है, लकड़ी जलाई कोयला बन गया, तो आप कहोगे कि भाई साहब आधा एक घंटा भी नहीं लगता, लेकिन इस कोयले की बात नहीं कर रहे हैं। ज़मीन के अंदर जो कोयला निकलता है ना उस कोयले की बात कर रहे हैं। तो आपको बताना है कि उस कोयले को बनने में कितने साल लगते हैं। तो आपको पता होना चाहिए कि उसको बनने में लाखों साल लग जाते हैं। कितने साल? लाखों साल लग जाते हैं। जरूर याद रखें इसको। एक गहरे रंग का अप्रिय गंध वाला पदार्थ है, मतलब एक पदार्थ है जिसमें बहुत ही ज़्यादा खराब क्या आती है, एक तरीके से गंध आती है। तो उस पदार्थ का नाम क्या है? उस पदार्थ का नाम आपको यहाँ पर बताना है। तो हो जाएगा पेट्रोलियम। क्या हो जाएगा दोस्तों? पेट्रोलियम जो है इसमें गंध आती है जो कि बहुत ही बुरी है हमारे शरीर के लिए। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा पदार्थ जीवाश्म ईंधन है? यानी कि जीवाश्म का मतलब होता है दोस्तों, जीवाश्म इसको ऐसे लिखते हैं, जीव और अश्म। अश्म का मतलब एक तरीके से उनका उनकी जो राख वगैरह होती है ना वो, तो जीवों के अश्म से जो ईंधन बनता है वही जीवाश्म होता है। तो अब यहाँ पर सोचो, क्या सौर ऊर्जा जीवों के अश्म से बन रही है क्या? नहीं बन रही है, तो ये तो गलत हो जाएगा। और जल ऊर्जा पानी से बन रही है, कोई ऊर्जा पानी से लाइट बनती है ना, तो वो भी जीवों के अश्म से बनेगी क्या? नहीं बनेगी। तो फिर यहाँ पर क्या होगा? एक है परमाणु ऊर्जा, ये भी नहीं बनेगी भाई, ये तो विस्फोट वगैरह करके बनाई जाती है, तो ये भी नहीं होगा। लेकिन जो कोयला है ना वही तो जीवाश्म ईंधन है। अब ये जीवाश्म ईंधन कैसे हैं भाई? लाखों सालों पहले जीवों जीवजंतु के अंदर दब गए हैं, फिर वो जब अंदर की गर्मी से वो पिघले तो फिर वो कोयला वगैरह बन गए हैं, ऐसे बने हैं ना वो। तो इसलिए जो कोयला है ना वो जीवों के अश्म से बने हैं, इसलिए उनको बोलते हैं हम जीवाश्म ईंधन, ठीक है ना। तो जरूर याद रखें इसको।
अगला क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सा संसाधन क्षय होने वाला नहीं है? मतलब वो संसाधन जो खत्म नहीं होने वाला। अब बताओ क्या भाई, पेट्रोलियम तो खत्म होने वाला है, हम तो पढ़ते भी हैं कि भाई ये 2040 तक लगभग खत्म हो जाएगा। और इसमें से कौन सा है, कोयला भी खत्म हो जाएगा तो ये तो हो गया खत्म। खनिज भी भाई जब धरती के अंदर है तो ये भी खत्म हो जाएंगे। अब बताओ वायु खत्म होगी क्या? नहीं होगी। अगर वायु खत्म हो जाएगी तो फिर हम भी खत्म हो जाएंगे। तो वायु क्या होगी, खत्म होने वाला ईंधन नहीं है। क्षय का मतलब होता है खत्म होना, क्या होना, खत्म होना। तो ये वायु अपना राइट आंसर हो जाएगा। प्राकृतिक गैस में मुख्य गैस होती है, जो प्राकृतिक गैस आती है ना, उसमें मुख्य रूप से कौन सी गैस सबसे ज़्यादा पाई जाती है? तो आपको याद रखना है मीथेन। कौन सी गैस? मीथेन गैस सबसे ज़्यादा उसमें होती है। पेट्रोलियम का कौन सा उत्पाद सड़क निर्माण में काम आया जाता है? या पेट्रोलियम में ना भाई, मैंने अभी कहा था कि पेट्रोलियम में सिर्फ पेट्रोल ही नहीं होता, पेट्रोल, डीजल, मोम है ना, उसके बाद कोल, कई सारी चीज़ें उसमें होती है। तो उसका कौन सा उत्पाद है जो सड़क बनाने में काम में आता है? तो ये आपका इसको आंसर देना है। तो इसका राइट आंसर हो जाएगा बिटुमेन। क्या, कौन सा पदार्थ? बिटुमेन का उपयोग हम क्या करते हैं, सड़क के निर्माण में करते हैं, उसका यूज करते हैं। तो बिटुमेन जरूर याद रखना, ऐसे याद रख लेना बे बिटू एक आपका दोस्त है, वो सड़क बना रहा है, क्या बना रहा है, सड़क। तो बस हो जाएगा याद आपको, अब भूलोगे नहीं इसको। तेल में लगी आग को किस अग्निशामक के द्वारा बुझाया जाता है? अगर मान लो तेल में आग लग जाती है तो उसको हम कैसे बुझाएंगे, यह आपसे पूछ रहा है। तो देखो उसके लिए हम क्या करेंगे, सी ओ टू यानी कि कार्बन डाइऑक्साइड छोड़ेंगे, इससे क्या हो जाएगी, वो जो आग है वो बुझ जाएगी। तो सी ओ टू को छोड़ेंगे। चलो आगे अब यहाँ पर बात करते हैं दहन के लिए आवश्यक है। दहन का मतलब भाई कोई भी चीज़ हमें जलानी है तो उसके लिए इनमें से क्या ज़रूरी है? भाई पानी होगा क्या? पानी से तो और वो बुझ जाएगी, तो ये तो होगा नहीं। आग होगी क्या? आग नहीं, इससे आग से भी नहीं होगा, उसके भाई आग तो लगानी है हमें, तो ये भी गलत हो जाएगा। ज्वाला भी नहीं होगा। राइट आंसर हो जाएगा हवा। भाई हवा ज़रूरी है आग लगाने के लिए। अब आप कहोगे हवा से तो और बुझेगी, नहीं बुझेगी। आप ना एक बिल्कुल एक गिलास लेना, वो पूरा पैक रहेगा, उसमें आग लगा के देखना, आग नहीं लगेगी। तो आग लगाने के लिए हवा बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होती है। किसी पदार्थ के दहन का पोषक पदार्थ है, कोई भी पदार्थ जो है दहन कर रहा है मतलब जल रहा है, तो वो किसकी मदद से सबसे ज़्यादा जल रहा है, उसके लिए सबसे ज़्यादा इसमें हवा तो दे नहीं रखी है, तो और पदार्थ यहाँ पर दे रखे हैं, तो वो आपको बताना है कि कौन सा है जिनके द्वारा ये मतलब वो जो पदार्थ है वो जलेगा। तो इसमें क्या बताओगे आप, तो इसमें आप बताओगे, क्या बताओगे इसमें, ऑक्सीजन। ऑक्सीजन जो है उसके लिए बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है जलने के लिए। क्या ज़रूरी है, ऑक्सीजन। तो ऑक्सीजन इसमें राइट आंसर हो जाएगा। विद्युत उपकरणों में लगी आग बुझाने के लिए सबसे अच्छा अग्निशामक है। अब जैसे हमें हमने देखा अभी कि भाई तेल में अगर आग लग जाती है तो उसके लिए हम कार्बन डाइऑक्साइड को मतलब छोड़ेंगे जिससे आग बुझेगी। लेकिन अगर मान लो ये लाइट वगैरह के जो भी सिस्टम होते हैं ना, जैसे अपनी डीबी हो गई, लाइट के कोई भी तार हो गए या कुछ भी हो गया, तो लाइट से संबंधित जो भी उपकरण होते हैं उनमें अगर आग लग जाए तो बताओ उसके लिए हम क्या करेंगे। उसके लिए हम किसका यूज करेंगे जिससे आग बुझ जाएगी, तो इसमें भी आपका क्या आएगा, कार्बन डाइऑक्साइड ही आएगा। या फिर देखो दोस्तों इसकी जगह सी ओ टू भी लिखा हो सकता है, तो सी ओ टू और कार्बन डाइऑक्साइड दोनों एक ही होते हैं, तो सी ओ टू भी राइट आंसर है, कार्बन डाइऑक्साइड भी राइट आंसर है। तो हम क्या छोड़ेंगे, कार्बन डाइऑक्साइड। चलिए आगे बढ़ते हैं। निम्नांकित में से कौन सा दहनशील पदार्थ है, मतलब ये पूछ रहे हैं कि इनमें से कौन सा ऐसा पदार्थ है जो जलता है। अब बताओ कांच जलेगा क्या, नहीं जलेगा, तो गलत हो जाएगा। लोहे की कील जलेगी क्या, नहीं जलेगी। सीमेंट नहीं जलेगा, केरोसिन जलेगा, तो बस यही अपना राइट आंसर हो जाएगा। निम्न में से कौन सा स्वतः दहन का उदाहरण है। अब इनमें से आपको बताना है कि कौन ऐसा है जो अपने आप भी जल सकता है, तो इसमें क्या हो जाएगा, राइट आंसर आपको बताना है। तो इनमें से अपना राइट आंसर हो जाएगा पटाखा। वैसे पटाखा नहीं होना चाहिए, पटाखा अपने आप कैसे जलेगा, नहीं जलेगा। लकड़ी भी नहीं जलेगी, लेकिन श्वेत फास्फोरस है ना, ये अपने आप जल जाएगा। भाई पटाखा धरा हुआ है, रखा हुआ है, वो अपने आप जलेगा क्या, नहीं जलेगा। लकड़ी नहीं जलेगी, अगर ऐसे जल जाते तो पूरा जंगल को आग लग जाती है ना। तो श्वेत फास्फोरस अपना राइट आंसर हो जाएगा। निम्नांकित में से कौन सा अदहनशील है, मतलब कौन सा ऐसा पदार्थ है जो जलता नहीं है। लकड़ी तो जलती है, कोयला भी जलता है, पेट्रोल भी जलता है, पत्थर थोड़ी ना जलता है, तो पत्थर अपना राइट आंसर हो जाएगा। लकड़ी का जलना किस प्रकार के दहन का उदाहरण है। लकड़ी जलती है ना तो वो कैसे, मतलब दहन में जो जलते हैं ना पदार्थ, उनके भी अलग-अलग प्रकार होते हैं। कोई अचानक जल जाता है, कोई धीरे-धीरे जलता है, इस तरीके से। तो जो लकड़ी होती है ना वो इनमें से किस में आती है, भाई वो लकड़ी जलती है तो उसमें विस्फोट होता है क्या, नहीं होता, तो ये तो गलत हो जाएगा। अपने आप ही वो नहीं जलती तो ये भी गलत हो जाएगा, ये तो है ही नहीं। तो मंद दहन है वो, मतलब धीरे धीरे वो जलती हैं, तो लकड़ी ये राइट आंसर हो जाएगा मंद दहन। अगला क्वेश्चन देखो उन्नीसवां, दहन की प्रक्रिया के लिए कौन सी शर्त आवश्यक है। मतलब दहन हमें करना है, यानी कि हमें कोई भी चीज़ जलानी है तो उसके लिए क्या ज़रूरी है, तो उसके लिए ज़रूरी है पदार्थ के ज्वलन ताप की मात्रा, ज्वलन ताप की प्राप्ति। ज्वलन ताप की प्राप्ति का मतलब है भाई जितना तापमान उसको जलने के लिए चाहिए ना वो होना ही चाहिए, तभी जाकर वो पदार्थ जलेगा। जैसे मान लो हम ले जाएँ बर्फीले स्थान में तो वहाँ पर कोई भी पदार्थ जलेगा क्या, नहीं जलेगा। वैसे मान लो रेगिस्तान में ले आएँ तो वहाँ पर जैसे थोड़ी सी भी आग पकड़ेगा तो कोई भी पदार्थ जलने लग जाएगा। इसीलिए उसके लिए तापमान होना जरूरी है, जितनी मात्रा उसको चाहिए जलने के लिए वो। तो इसीलिए पदार्थ का ज्वलन ताप, मतलब ज्वलन ताप का मतलब हो गया उसको जलने के लिए जितने ताप की आवश्यकता होती है वो उसको चाहिए ही चाहिए, तभी जाकर वो जलेगा, वरना वो नहीं जलेगा। अगला क्वेश्चन है, वह ताप जिस पर कोई पदार्थ जलना शुरू करता है क्या कहलाता है। अब जैसा कि अभी हमने जस्ट बात की है कि भाई वो ताप उसको ज़रूरी है जिसके लिए, जिसकी उसको रिक्वायरमेंट होती है, जिसको वो जलने के लिए आवश्यक है। तो वो जो तापमान होता है ना उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं ये आपसे पूछ रहा है। तो इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा, इसका राइट आंसर हो जाएगा ज्वलन ज्वलन ताप। क्या हो जाएगा दोस्तों? ज्वलन ताप यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ज्वलन ताप उसको बोलेंगे। और ज्वलनशील क्या होता है? जो पदार्थ जलने वाला होता है वो ज्वलनशील हो जाएगा। ज्वाला तो वो जो उसकी लपटें होती हैं ना वो, और ज, जल दहनशील पदार्थ वो जो जलने वाला पदार्थ होता है उसको बोल देंगे, तो ये गलत हो जाएंगे, हमारे ज्वलन ताप उसको बोल देंगे। ईंधन के उष्मीय मान का मात्रक है। जो ईंधन होता है ना, लकड़ी हो गई, पेट्रोल हो गया, मतलब जो भी ईंधन के रूप में प्रयोग में किए जाते हैं, वो जो ईंधन होते हैं उनका उष्मीय मान का मात्रक क्या होता है, ये बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है दोस्तों, इसको ज़रूर याद रखें आप। तो इसका जो मान होता है ना वो होता है के जे के जी। क्या होता है? यानी कि किलो जूल प्रति किलोग्राम। इसको क्या बोलते हैं, मतलब फुल फॉर्म क्या होती है? के का मतलब होता है किलो, जे का मतलब होता है जूल। तो किलो जूल प्रति किलोग्राम, किलो जूल प्रति किलोग्राम, ये क्या है? ईंधन का उष्मीय मान का मात्रक है। तो जरूर इसको याद रखें, किलो जूल किलो प्रति किलोग्राम, किलो जूल प्रति किलोग्राम, या फिर के जे के जी कर लो आप, तो के जे के जी है ना, तो जरूर इसको याद रखें। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा है, मोमबत्ती की ज्वाला का मध्य भाग कैसा, बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट। जो मोमबत्ती जलती है ना, ये इस तरीके की मान लो, अरे ये ऐसे नहीं होती है, <laughs> तो जो भी मोमबत्ती होती है उसका जो बीच का भाग होता है वो कैसे कलर का होता है। अब आपने देखा होगा, लेकिन आपने देखा ही नहीं देखा है, आप उसको छोड़ो है ना, आपको तो फिक्स याद करना है राइट आंसर। अब हो सकता है आपने और देखा हो लेकिन उसको छोड़ना है, मतलब और देखने का मतलब है आपने कभी मोमबत्ती जलती हुई देखी हो तो हो सकता है आपने दूसरा एक कलर देख लिया हो, तो वो आपको याद नहीं रखना, भाई जो राइट होगा ना वो राइट ही होगा। तो उसका जो बीच का भाग होता है उसका कलर होता है पीला। कैसा होता है? पीला। तो ज़रूर याद रखें इसको, है ना, इसमें आपको अपना दिमाग नहीं लगाना, जो साइंस ने माना है ना वही आपको सोचना है, यहाँ पर वही राइट आंसर करना है। अगला क्वेश्चन है, निम्न में से किस ईंधन का उष्मीय मान सबसे ज़्यादा होता है? तो इनमें से कौन सा ऐसा पदार्थ है जिसका उष्मीय मान सबसे ज़्यादा होता है, ये आपको बताना है। तो क्या होगा बताओ? तो इसमें अपना हो जाएगा आ, क्या हो जाएगा इसमें? केरोसिन। क्या हो जाएगा? केरोसिन जो होता है उसका मान सबसे ज़्यादा होता है। तो राइट आंसर अपना हो जाएगा केरोसिन ब। अब अगला क्वेश्चन अपना है, तेईसवां क्वेश्चन था ये, तेईसवें का राइट आंसर अपना क्या हो सकता है? इसमें हाइड्रोजन, एलपीजी और लकड़ी, ठीक है, केरोसिन अपना हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर चौबीसवां क्वेश्चन है, निम्न में से कौन विस्फोट का उदाहरण है? मतलब विस्फोट का मतलब वही अचानक जो जलता है ना एक तरीके से, बताओ वो कौन है? तो फटाका। क्या हो जाएगा? फटाका जो होता है ये क्या है? विस्फोट का उदाहरण है। निम्न में से कौन ज्वलनशील पदार्थ है? ज्वलनशील मतलब जो जलने वाला है, तो बताओ ज्वलनशील पदार्थ कौन सा है? मतलब इसमें I think गलत पूछ लिया, ज्वलनशील पदार्थ कौन सा नहीं है, तो वो अपना राइट आंसर हो जाएगा पत्थर। भाई पेट्रोल, कोयला, लकड़ी सब जलते हैं, तो ये राइट आंसर हो जाएगा। तो ज्वलनशील पदार्थ जो जलते हैं तो वो तो तीनों ही जलते हैं, पत्थर हैं वो नहीं जलता है। अज्वलनशील पूछा होगा यहाँ पर। ज्वाला में कितने क्षेत्र होते हैं? बहुत ही ज़्यादा अच्छा क्वेश्चन है, ज्वाला के कितने क्षेत्र होते हैं? तो राइट आंसर हो जाएगा तीन क्षेत्र। कितने क्षेत्र होते हैं? तीन क्षेत्र होते हैं ज्वाला के। चलिए आज के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे वो यहीं पर समाप्त हुए। अब वापस कल शाम को मिलेंगे पाँच बजे, तब तक के लिए आप जो क्वेश्चन अभी तक हमने पढ़ाए हैं उनको अच्छे से याद करते रहें। रेगुलर जब तक आपका पेपर नहीं होएगा तब तक इस चैनल पर आपको वीडियो प्राप्त होते रहेंगे, तो आप बेफिक्र होकर निश्चिंत होकर पढ़ते रहें, आपका सिलेक्शन श्योर है अगर आपने अपने चैनल पर बताए गए सभी क्वेश्चन अच्छे से याद कर लिए तो। ठीक है, तो चैनल को सब्सक्राइब वगैरह कर सकते हो, लाइक कर सकते हो, कमेंट कर सकते हो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much. अच्छे से तैयारी करते हैं, करते रहे, सभी को बेस्ट ऑफ लक।